करके। अब जो मतलब अगला क्वेश्चन है वो सबको एकदम <laughs> बेसब्री से इंतज़ार है कि आखिर में ये कब क्वेश्चन आएगा। तो पूछ लिया जाए वो क्वेश्चन हाँ। ठीक ना? <laughs> सच्चाई पूछा जाए। तो आपको ये बताना है कि मतलब कि क्या आपकी कोई girlfriend रही जब आप पढ़ाई करते? अब अगला आपसे क्वेश्चन है कि आपके पढ़ाई मतलब कि आपके पढ़ाई करने का तरीका क्या था कि मतलब आप दिन में पढ़ाई करते थे, रात में पढ़ाई करते थे या फिर ज़्यादा भोर में उठा करते थे आप पढ़ाई को करने के लिए? तो पढ़ाई किस तरीका यूँ है कि जो लड़के हैं वो लड़कियों के चक्कर में और जो लड़कियाँ हैं वो लड़कों के चक्कर में कुछ न कुछ डिस्ट्रैक्शंस हो जाते हैं आपस में संबंध बनाने के चक्कर में। और एक क्वेश्चन मैं और भी ऐड करूँगा कि जैसे जो physicswallah जो टीचर हैं उनके जो कोर्स रिलेटेड बहुत सारे अफवाह चलते रहते हैं कि यूँ है, ऐसा है, ऐसा है। मैंने बहुत सारे कम पॉजिटिव उनके मतलब कि कमेंट्स देखे हैं बहुत सारे, लेकिन कुछ नेगेटिव भी रहते हैं। तो इन्होंने भी उन्हीं का कोर्स खरीदा हुआ, तो मतलब इन्होंने पढ़ रखा है, मतलब कुछ महीनों से ये पढ़ रहे हैं उन्हीं के कोर्सेज से, कोर्सेज को लेकर के। तो आप बताइए उनका कोर्स कैसा है? <laughs> चलो जा। तो स्वागत है आप सभी बालक और बालिकाओं का एक न्यू पॉडकास्ट में। और इस पॉडकास्ट में हम आपको एक ऐसे बालक से मिलाने वाले हैं जिन्होंने अपने मेहनत के बलबूते पर बहुत ही अच्छे मार्क्स गेन किए। इनका जो ऑल ओवर परसेंटाइल था वो था 85.2 परसेंटेज और अगर मैथ और फिजिक्स की बात की जाए तो बहुत ही बेहतरीन। इनका जो फिजिक्स में परसेंटेज था वो था 97 परसेंट और जो मैथ के अंदर जो परसेंटेज था वो था 92 परसेंट। और आज के पॉडकास्ट में हम लोग करने क्या वाले हैं, तो इनसे कुछ बहुत ही तीखे यानी पर्सनली क्वेश्चंस किया जाएगा इनके इनके पर्सनली लाइफ के लाइफ से रिलेटेड और कुछ मीठे भी क्वेश्चन किए जाएंगे और देखते हैं इनका जवाब क्या आता है। तो पहली बात तो स्वागत है आपका इस podcast में।
Thank you sir, thank you, thank you sir.
ठीक, तो आज आपसे कुछ क्वेश्चन किए जाएंगे, आप तैयार हैं एकदम?
बिल्कुल तैयार हैं सर।
ठीक ना? ठीक, तो तो आपका पहला क्वेश्चन है कि आप कैसा फील कर रहे हैं इतने अच्छे नंबर को गेन करके, पहली बात तो।
मैं तो सर अच्छा फील कर रहा हूँ। मैंने जितना सोचा था उतना परसेंटेज मैंने प्राप्त किया। मैंने तो उनहत्तर नंबर सोचा था, फिर भी मेरा दो नंबर कम है, यानी कि सड़सठ नंबर मैं लाया हूँ।
अच्छा। <laughs> और अब दूसरे क्वेश्चन की बारी कि दूसरा क्वेश्चन, आपने कितने परसेंटेज एक्सपेक्ट किए थे मतलब फिजिक्स के अंदर कि मतलब फिजिक्स में आपके कितने नंबर आ सकते हैं, अगर आप मतलब जितना भी आपने मेहनत किया तो उसके हिसाब से आपने कितने नंबर सोचा था कि कितना नंबर आ जाएगा?
मैंने तो सर जब एग्ज़ाम दिया था तो पेपर के हिसाब से मैंने तो सत्तर में सत्तर सोचा था, लेकिन उसमें एक क्वेश्चन जो मेरा डाउट था, यानी कि मैंने सत्तर में उनहत्तर नंबर किया था, एक नंबर मेरा डाउट में था कि मिलेगा या ना मिलेगा, मैंने क्लियर नहीं था, इसीलिए मैं उनहत्तर नंबर सोचा था कि मेरा क्लियर है, फिर भी दो नंबर मेरा कटा और सत्तर में सड़सठ नंबर पाया है।
हम्म। अच्छा अच्छा, वेरी गुड, बहुत ही शानदार। इन्होंने कुल मिलाकर के एक नंबर की आशंका थी इनको कि एक नंबर मिलेंगे कि नहीं मिलेंगे, लेकिन उसी के आसपास में इनको नंबर मिले और वो थे लगभग लगभग अगर कंप्लीट नंबर बात की जाए तो वो 97 नंबर इनको मिले हैं कुल मिलाकर के फिजिक्स के अंदर।
आ, जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है आ, मतलब कि आपके मतलब बहुत सारे बच्चे थोड़ा सोचते हैं कि मतलब कि कितना टाइम पढ़ाई करना चाहिए तो उस टाइम से रिलेटेड है कि आप कितना टाइम देते थे फिजिक्स या फिर और भी अन्य सब्जेक्ट्स को लेकर के?
जी जी। देखिए, मैं जब भी क्लास में जाता था तो कोचिंग करने के बाद एक घंटा कोचिंग रहती थी।
हाँ।
मैं कोचिंग करने के बाद रूम पर जाता था, दस पंद्रह मिनट रिलैक्स रहता था।
हाँ।
उसके बाद मैंने आने के बाद तुरंत ही दस पंद्रह मिनट के बाद ही मैं रिवाइज करता था।
हाँ।
जो भी मैं कोचिंग में पढ़ता था, पाँच दस पंद्रह मिनट में उसको रिवाइज कर लेता था।
अच्छा रिवाइज। हाँ। अच्छा।
उसके बाद दोस्तों से थोड़ा इधर उधर मिल लिया करते थे, बाकी मैं रूम पर रहता था तो वहाँ पे खाना वगैरह खाते थे।
हाँ।
उसके बाद उसका होमवर्क वगैरह करते थे, बस सो जाते थे।
हाँ। <laughs> अब अगला आपसे क्वेश्चन है कि आपके पढ़ाई मतलब कि आपके पढ़ाई करने का तरीका क्या था कि मतलब आप दिन में पढ़ाई करते थे, रात में पढ़ाई करते थे या फिर ज़्यादा भोर में उठा करते थे आप पढ़ाई को करने के लिए, तो पढ़ाई किस तरीके से आपने किया?
देखिए, मेरा पढ़ाई करने का जो तरीका था बहुत सिंपल ही था। मैंने सिंपल में ही किया। मैं जब भी कोचिंग वगैरह करता था उसके बाद शाम को पढ़ता था एक आध दो घंटा, एक आध दो घंटा केवल फिजिक्स पढ़ता था।
हम्म।
उसके बाद यानी कि शाम को मेरा सब पढ़ाई तीन साढ़े तीन घंटा होती थी, ज़्यादा नहीं होती थी। उसके बाद शाम को मैं पाँच या साढ़े पाँच बजे उठता था। उसके बाद वही पढ़ाई वढ़ाई करता था, रिवीजन वगैरह हो गया या तो जो होमवर्क वगैरह हो गया वो भी कर लिए। उसके बाद अगर सुबह कोचिंग होता तो कोचिंग करता, या तो कुछ या तो कोच कोचिंग नहीं होता तो मैं स्कूल जाता, स्कूल से पढ़ने के बाद आता रूम पे, वही खाना वगैरह खाता और फिर वही कोचिंग था शाम में।
मतलब सामान्य तरीके से आपने कुल मिला के अपने पढ़ाई को बढ़ावा दिया। और अगला आपका क्वेश्चन है कि कोई ऐसा इंसान जो मतलब परेशानियों में बहुत सारी परेशानियाँ चूँकि आती हैं आपके पढ़ाई मतलब एक स्टूडेंट लाइफ में, तो आपका साथ रहता हो उनका?
मेरे परेशानियों तो मैं अपना श्रेय अपने माता पिता को देना चाहूँगा और मेरे प्रिय सर जलज सर को भी मैं देना चाहूँगा कि मेरे हर परेशानियाँ मेरे साथ दिए हैं, जो कि मैं ऐसा कर पाया हूँ। और मेरे प्रिंस सर भी हैं जो कि मैथ के टीचर हैं, वो भी मेरा बहुत सहयोग किया, मैं उनका साथ भी जाना चाहूँगा। उन्हीं के चलते मेरा बानवे नंबर आया है, जो जिसमें कि मैंने पाँच छः नंबर के छोड़ भी दिया था, नहीं तो मेरा सौ में सौ आता।
टाइम के रहते हुए। तो इनका आ, मतलब कि ये भी था कि मैथ के अंदर क्या हुआ था कि मैथ के अंदर इनको टाइम मतलब कि टाइम कम मिला, टाइम कम क्या मिला मतलब टाइम बच नहीं पाया और जिसके कारण को हाँ जिसके कारण इनका क्वेश्चन छूट गया, तो टाइम मैनेज नहीं पा, हो पाया मैथ के क्वेश्चन के लिए।
मैनेज नहीं कर
अब आपका जो अगला क्वेश्चन है कि बहुत सारे बच्चों में ये देखा जाता है कि वो अपने पढ़ाई को लेकर के डिस्ट्रैक्ट हो जाते हैं। ये होता यूँ है कि जो लड़के हैं वो लड़कियों के चक्कर में और जो लड़कियाँ हैं वो लड़कों के चक्कर में कुछ न कुछ डिस्ट्रैक्शंस हो जाते हैं आपस में संबंध बनाने के चक्कर में, ठीक, दोस्ती यारी या फिर वगैरह वगैरह जो कहानियाँ चलती हैं, लव स्टोरीज चलती हैं। अब देखो और भी बहुत सारे डिस्ट्रैक्शंस होते हैं, कुछ बच्चे नशे के चक्कर में पड़ जाते हैं, उल उलझुल नशे करने लगते हैं, या फिर इसके अलावा भी बहुत सारे डिस्ट्रैक्शंस होते हैं कि बहुत सारे बच्चे घूमना फिरना चालू कर देते हैं पढ़ाई को छोड़ करके, हटाओ जो होगा देखा जाएगा, बच्चों में ये भी कथा बनती है, हटाओ ना जो देखा जाएगा, मतलब कि ये जो मार्क्स होते हैं, जो नंबर होते हैं वो जस्ट नंबर होते हैं, वो हटाओ छोड़ो देखा जाएगा। तो इन मतलब कि इस टाइप के जो बच्चे होते हैं उन बच्चों के लिए क्या कहना है आपका?
मैं ऐसे भाइयों बहनों कहना चाहता हूँ कि ऐसे डिस्ट्रैक्शन में ना पड़ें।
और घूमना फिरना कम करें और नशा वगैरह अगर करते हो तो उसको भी बंद कर दें। और पढ़ाई का समय है तो पढ़ाई कीजिए, पढ़ाई के माहौल में भी रहिए और पढ़ाई कीजिए। जितना अगर सर वगैरह बताते हैं उतना कीजिए और उतना करने के बाद घर पे अपना जा कर के दो तीन घंटा पढ़ाई कर ले। उसके बाद अगर समय बचता हो तो एक आध दो घंटा खेलो, खेल लीजिए, जो भी अगर खेल हो।
हम्म। ये भी मतलब बहुत सही बात है ये भी कि मतलब कि देखिए आप ज़्यादातर पढ़ाई पे ध्यान दीजिए, क्योंकि ये बात देखो सच्चा है कि अगर आप अपने आप पर टाइम देते हो तो आपको आगे चल कर के बहुत कुछ मिलेगा। जैसे इनको आगे आज आज के डेट में अगर मैं इनके साथ बैठा हुआ इनका इंटरव्यू ले रहा हूँ तो क्यों? क्योंकि इन्होंने कुछ ना कुछ किया है अपने जीवन में और आगे भी करते रहेंगे तो आज हम ले रहे हैं, आगे अगर आगे और ये मुकाम हासिल करेंगे तो आज आगे कौन ना कौन आएगा इनसे मिलने, वो तो बहुत मतलब क्या बताएँ हम। ठीक, तो ये बातें रहती हैं कुल मिला करके। अब जो मतलब अगला क्वेश्चन है वो सबको एकदम <laughs> बेसब्री से इंतज़ार है कि आखिर में ये कब क्वेश्चन आएगा, तो पूछ लिया जाए वो क्वेश्चन, ठीक ना?
हाँ।
<laughs> सच्चाई पूछा जाए तो आपको ये बताना है कि मतलब कि क्या आपकी कोई girlfriend रही जब आप पढ़ाई करते थे तो?
देखिए मेरे तो कोई girlfriend नहीं है, लेकिन बनना तो बहुत चाहते थे।
<laughs>
लेकिन मैं बनाना ही नहीं चाहता था, मैं पढ़ाई पर ध्यान देता था।
अच्छा देख लो, तो ये बात है कि देखो अगर आप स्मार्ट हो पढ़ाई में तो देखो आपके करीब आना चाहेंगे, यानी लोग मतलब कि दोस्ती करना चाहेंगे आपसे या आपके साथ, तो वो जो भी चीज़ें हैं, लेकिन आप डिस्ट्रैक्ट अपने पथ पे आप रहो एकदम, मतलब अपना टारगेट चूज किया है तो अपने रास्ते पर रहो, अपने टारगेट को देखो। ये नहीं कि वो जुलूल चीज़ें अगर आ रही हैं तो भैया भैया अब हमको उसे मिल जाना है, ऐसा नहीं। अगर वो डिस्ट्रैक्शन आ रही है तो उसको हटाओ कि निकल लो भैया आप तुम, हमारा काम नहीं है ये सब, हमारा काम जो है अपने टारगेट पर एकदम टारगेटेड है, तो वो इल जुल चीज़ें एकदम छोड़ दो कुल मिला करके। तो ऐसा मतलब बनना पड़ता है आपको और आगे भी बनना पड़ेगा। तो ये कुल मिला करके आ, जो आपका लास्ट क्वेश्चन है आ, कि कोई ऐसी बात जो आपने जूनियर्स को आप बताना चाहें कि वो किस तरीके से पढ़ाई करें ताकि उनका जो आगे वो भी अच्छे मार्क्स गेन कर सकें, या फिर और भी कुछ चीज़ें ऐसा कुछ?
जूनियर्स को मैं सलाह देना चाहूँगा कि जो भी सर ने बताया डिस्ट्रैक्शन के बारे में और जो भी चीज़ें हैं, नशा वगैरह है चाहे जो भी चीज़ें हो, ये सबसे दूर रहें और जितना हो सके उतना पढ़ाई वगैरह कीजिए अपना, कोई जो भी कोचिंग वगैरह हो घर पे पढ़ाई करते रहें हर समय, घूमना फिरना कम करें। और
इसमें एक क्वेश्चन छूट गया कि अब आपका आगे का लक्ष्य क्या है, मतलब आगे का टारगेट क्या, हमने क्या सोचा है?
मैं तो सिविल इंजीनियर बनना चाहता हूँ और उसके अनुसार मैं आईआईटी का प्रिपरेशन भी चालू कर दिया हूँ। मैं ऑनलाइन प्रिपरेशन ही करता हूँ अभी वर्तमान में।
अच्छा, ऑनलाइन। और एक क्वेश्चन मैं और भी ऐड करूँगा कि जैसे जो physicswallah जो टीचर हैं उनके जो कोर्स रिलेटेड बहुत सारे अफवाह चलते रहते हैं कि यूँ है ऐसा है ऐसा है। मैंने बहुत सारे कम पॉजिटिव उनके मतलब कि कमेंट्स देखे हैं बहुत सारे, लेकिन कुछ नेगेटिव भी रहते हैं। तो इन्होंने भी उन्हीं का कोर्स खरीदा हुआ, तो मतलब इन्होंने पढ़ रखा है, मतलब कुछ महीनों से ये पढ़ रहे हैं उन्हीं के कोर्सेज से, कोर्सेज को लेकर के। तो आप बताइए उनका कोर्स कैसा है?
देखिए मैं कहना चाहता हूँ कि physicswallah का जो हर चीज़ है, पढ़ाई वगैरह सब अच्छी चीज़ है, जितना भी टीचर हैं सब बाहरी टीचर हैं और सब भी अच्छे टीचर हैं। जितना भी अधिकांश जो टीचर हैं सब कोटा के ही हैं और सब आई I T N ही हैं।
और सब अच्छा पढ़ाते हैं।
हम्म। तो यही बात है तो कोई ऐसी बात नहीं है कुल मिलाकर के कि कोई भी कोर्सेज ख़राब है। बाकी देखो, आपको जो भी टीचर्स पढ़ा रहे हैं, उससे अगर आप एक्स्ट्रा कैपेबल हो करने के लिए, तब आप हमेशा आगे बढ़ते रहोगे। ये नहीं कि जो टीचर्स ने बता दिया कि दो क्वेश्चन करो, दो ही क्वेश्चन आप कर रहे हो केवल। ये नहीं कि इवन नहीं कि केवल टीचर पे डिपेंड हो, आपको नहीं, बंद नहीं कि आपको कुछ एक्स्ट्रा भी पढ़ना पड़ेगा खुद से ही, खुद से मेहनत करनी पड़ेगी।
बंद हो गया।
ये नहीं कि टीचर अब दे दिया है तो भैया टीचर अब याद करवाएगा, टीचर ही ठीका लेकर बैठा है कि याद करवाओ, रटवाओ, घटवाओ। अब आप बच्चे नहीं रहे, इसीलिए आप घर पे जो भी चीज़ें पढ़ाई जाती है, घर पे जा कर के खुद से उसको प्रिपेयर करो, डेरिवेशंस को बहुत सारे सॉल्व करके पढ़ो, बहुत ज़्यादा लिख करके पढ़ो, इस तरीके से। एक और क्वेश्चन पूछना चाहेंगे कि आप मतलब ज़्यादा याद करके पढ़ते थे कि चीज़ों को लिख लिख करके मतलब कि प्रैक्टिस करते थे हमेशा?
देखिए, मैं हर भी चीज़ को समझ कर खाली समझना चाहते थे, लिखना या तो याद करना उतना नहीं चाहते थे। हर चीज़ को समझ लेते थे, बस उतना में हो जाता था और किसी भी चीज़ को प्रैक्टिस करना होता तो लिख कर ही प्रैक्टिस करते थे।
लिख कर प्रैक्टिस करते तो यही देखिए, कभी भी चीज़ों को जैसे कि डेरिवेशंस हो या फिर न्यूमेरिकल्स हो, ज़ाहिर सी बात है इन चीज़ों को लिख करके ही आप प्रैक्टिस करें। और बस इतना ही आज के लिए।
जी ओके।
और बाकी धन्यवाद, thank you so much आपका जुड़ने के लिए पहली बात तो।
सब तो हो ही गया question. Thank you sir, thank.
और हम लोग यहाँ पर दूर पे आए हैं और ये आसपास का नज़ारा है, इनके घर के पास है, बहुत सुंदर सा पहाड़ है। और वहीं पर हम लोगों ने सोचा कि चलो बैठ करके वहीं पर कुछ न कुछ तीखे और मीठे क्वेश्चन करते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक नए पॉडकास्ट में। बाकी पढ़ते रहिए और ऑल द वेरी बेस्ट.